लेकिन इसी बीच सुनने में आ रहा है कि रणबीर कपूर ने एक बड़े फिल्म को करने से मना कर दिया है बॉलिवुड में बायपिक का फॉर्मूला अकसर काम करता है ऐसे में एक और बायपिक लाइन में है और ये इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टन रहे सौरफ गांगुली की जिंदगी पर होगी जुलाई में खुद सौरफ गांगुली ने एलान कर दिया था कि लवरंजन उन पर फिल्म बनाने जा रही है जिसके बाद ऐसी खबरे आई थी कि बंगाली आक्टर परम राता चटरजी गांगुली का रोल करेंगी लेकिन अब सामने आ रहा है कि मेकर्स ने रंबीर कपूर को रोल के लिए अप्रोच किया है एक लीडिंग वेबसाइट के रिपोर्ट के मुताबिक एक सोर्स ने बताया लवरंजन जो कि फिलहाल रंबीर को डारेक्ट कर रही है उन्होंने आक्टर को सोरफ गांगुली के बायपिक के बारे में बताया था लेकिन रंबीर ने कोई रुची नहीं दिखाई उन्हें क्रिकेट से ज्यादा फुटबॉल पसंद है बात रही परंब्राता चेटर जी की तो उनका तो जिक्र भी नहीं किया गया परंब्राता ने कोई बयान जारी नहीं किया और वो अंचाही अटेंशन एंजोई कर रही है रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि रंबीर कपूर ने सौरफ गांगुली के बायपिक में काम करने से मना कर दिया है फिलाल तो फिल्म की स्क्रिप्ट पर भी काम ही हो रहा है मेकर्स स्क्रीन प्ले पूरा करने के बाद ही कास्टिंग पर काम करेंगे लेकिन फिलाल तो यही खबरे हैं कि रंबीर कपूर इस बड़ी बायपिक में काम करने के लिए इंच्रेस्टेड नहीं है अब रंबीर कपूर के मना करने के बाद इस फिल्म से रितिक रोशन, आयुश्मान खुराना समेत कई स्टार्स के नाम पर विचार किया जा रहा है खैर सौरफ गाहूली के रोल को बड़े पर्दे पर निभाने के लिए कौन राजी होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा फिलाल चलिए आपको बताते हैं रंबीर की कौन-कौन सी फिल्म में आने वाली है रंबीर जल्द ही वानी कपूर और संजिदत के साथ फिल्म शमशेरा में नजराएंगे रंबीर डकैट के रोल में दिखाई देंगे इस फिल्म के बाद रंबीर कपूर आलिया के साथ भ्रमास्त में दिखाई देंगे जो की एक साइफाई फिल्म है इस फिल्म के अलावा उलवरंजन की रोमैंटिक फिल्म में श्रधा कपूर के साथ दिखाई देंगे इसके अलावा एक्टर के पास एक गैंक्स्टर ड्रामा फिल्म आनिमल भी है जिसमें उनके साथ अनिल कपूर और परिनिती चोपला नजन आईए आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है कमेंच करके जरूर बताएं